खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। नमस्कार, स्वागत है आपका India Time 24 NEWS में। मैं आपके साथ साक्षी सिंह। जम्मू-कश्मीर के बारामूला जिले में मंगलवार रात सुरक्षा कर्मियों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ हो गई, जहां राज्य पुलिस के एक SPO की शहीद होने की खबर है, तो वहीं दूसरी ओर एक पुलिसकर्मी घायल बताया जा रहा है। जम्मू-कश्मीर के बारामूला में मंगलवार रात सुरक्षा बलों ने आतंकियों की मौजूदगी की सूचना पर इलाके की घेराबंदी की। आतंकियों ने खुद को घिरा हुआ देख सुरक्षा बलों पर फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बाद दोनों तरफ से गोलीबारी शुरू हो गई। इस मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने एक आतंकवादी को मार गिराया, जबकि मुठभेड़ में एक SPO की जान चली गई। आतंकियों के छिपे होने की सूचना पर सेना, सीआरपीएफ और एसओजी की संयुक्त टीम ने इलाके में घेराबंदी की। बीते दिनों जम्मू-कश्मीर में आर्टिकल 370 हटने के बाद से पिछले एक पखवाड़े के दौरान सुरक्षा एजेंसियों ने आतंकियों पर बेहद सख्त शिकंजा कसा है। इस दौरान आतंकवादी घटनाएं बिल्कुल बंद थी, ना तो कोई आतंकी हमला हुआ और ना ही कोई encounter. दरअसल सुरक्षा बलों के भारी दबाव के चलते आतंकी तथा उनके मददगार ओजीडब्ल्यू मांद में छिप गए हैं। सुरक्षा बलों ने ऐसी रणनीति बनाई है कि आम लोगों के साथ उसका संपर्क ही ना हो सके और इसके चलते पथराव की घटनाएं भी कम हुई हैं। सुरक्षा एजेंसियों के मुताबिक घाटी में फिलहाल 300 आतंकी सक्रिय हैं। ओजीडब्ल्यू की संख्या 6000 से अधिक है। ये ओजीडब्ल्यू ही आतंकियों को मदद पहुंचाने के साथ घाटी में हिंसा तथा पत्थरबाजी को भी बढ़ावा देते हैं। इनकी गतिविधियों पर सुरक्षा बलों की पैनी निगाह होने की वजह से ये गड़बड़ी नहीं फैला सके और सुरक्षा बलों के दबाव के चलते आतंकियों का मूवमेंट बिल्कुल बंद हो गया है। गांव छोड़कर ये सुरक्षित ठिकाने की ओर चले गए हैं। कई ओजीडब्ल्यू तो घाटी से बाहर भी निकल गए हैं। इस मुठभेड़ के बाद राज्य पुलिस ने ट्वीट किया कि मुठभेड़ खत्म हो गई, एक आतंकवादी मारा गया जिसकी पहचान की जा रही है, हथियार और गोला बारूद बरामद हुए हैं। हमारे साथी SPO बिलाल शहीद हो गए हैं, एसआई अमरदीप परिहार घायल हो गए हैं और आर्मी अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। पिछले महीने बांदीपोरा जिले के गुरेज सेक्टर में एलओसी के पास घुसपैठ कर रहे तीन आतंकवादियों को भी सेना ने मार गिराया था। हम आपको बता दें कि आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद प्रदेश में ये पहली मुठभेड़ है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए India Time 24 NEWS. खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।